Hello friends, welcome back in my channel with Anulekha. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ चटपटी सी मिर्ची की सब्जी जो बहुत ही tasty बनेगी। चलिए हम चलते हैं किचन की ओर। फ्रेंड्स, ये मैंने लिया है यहाँ पर मिर्ची। आपको इस तरीके की बड़ी मिर्ची लेनी है, ये आपको बड़ी मिर्ची लेनी है। अब इस मिर्ची को आपको धो लेना है अच्छे से, और इस मिर्ची में माने आपको ज़्यादा तीखापन नहीं रहता है, इसलिए हम ये वाली मिर्ची यूज़ करते हैं। अब आप एक सीज़र लीजिए या फिर आप चाकू लीजिए, आपके पास जो अवेलेबल है, इससे आप इसे चार भागों में इस तरह से काट लीजिए। ये देखिए मैंने काट लिया है। ये देखिए, ये ऐसे चार भागों में आप काट लीजिए। ये देखिए सभी मिर्चियों को ऐसे ही काटना है। अब इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये रहे इस तरीके से आप छोटे-छोटे टुकड़ों में आप मिर्चियाँ काट लीजिएगा। ये ऐसे काटना है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, ये मैंने पहले से ही मिर्चियाँ काट के रखी है और ये आपको इसके पूरे बीजों को हटा देना है ताकि मिर्ची में तीखापन हट जाए। तो आप इसमें से पूरे बीजों को अच्छे से हटा दीजिएगा। अब फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी दही और यहाँ पर मैंने लिया है दो तीन स्पून ये अपने सौंफ के बीज लिए हैं। सौंफ को मैंने अच्छे से कूट लिया है। फिर लिया है मैंने यहाँ पर लहसुन। लहसुन को भी मैंने मान दस्ताने में में मैंने इसे कूट लेना है। अब मैंने लिया है कढ़ाई में तेल। अब इस तेल में मैं ऐड करूँगी आधा स्पून टीस्पून जीरा। ये मेरा ज़ीरा हो रहा है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी फ्रेंड्स मेरे हींग्स। अब हींग इधर आप ऐड करना ही, क्योंकि हमारी ये मिर्ची की सब्ज़ी से थोड़ी सी गैस्ट्रिक जैसी होती है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप हींग यूज़ करिएगा। अब हींग के बाद मैं ऐड करूँगी इसमें चॉप्ड किए हुए मेरे मिर्ची। अब ये मैंने मिर्ची ऐड कर दिया है। अब आप इसे, ये ऐसे मैंने मिर्ची पूरी ऐड कर दी है। अब इसे अच्छे से आप चलाइएगा और इसे हमें अच्छे से भूंजना है जिससे इसका कलर चेंज हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें अपने गार्लिक जो मैंने क्रश्ड करके मैंने कूट के रखा था मान दस्ताने में, वो मैं अब इसमें ऐड करूँगी। ये मैंने गार्लिक ऐड कर लिया है। अब इसे अच्छे से हम चला देंगे, मिक्स कर देंगे। ये मैंने मिक्स कर दिया है अच्छे से। अब हम इसे थोड़ा सा भूजेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, मेरा यहाँ पर ऐसा हो गया है।
कलर चेंज हो गई मिर्ची की। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सौंफ, जो मैंने मान दस्ताने में कूट के रखी थी, वो सौंफ मैं इसमें अब ऐड करती हूँ। ये मैंने ऐड कर दिया। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपने सॉल्ट, मीन्स नमक। नमक हमें स्वाद अनुसार अपना लेना है और ये मैंने नमक ले लिया। अब मैं इसे भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसमें मैं हल्दी पाउडर भी मिक्स करती हूँ। हल्दी पाउडर भी मैंने मिक्स कर दिया है। अब ये हम अच्छे से इसे चला देंगे। अब मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें हमारे तीखापन नहीं होता है, सिर्फ कलर के लिए मैंने इसे यूज़ किया है। तो मैं इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दूँगी क्योंकि कलर अच्छा लगे। तो ये मेरा हो गया, मैंने इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये मिक्स कर दिया है फ्रेंड्स अच्छे से। अब मैं इसमें ऐड करूँगी फ्रेंड्स हमारे दही। जो दही है मैंने एक कटोरी लिया था, अब मैं उसे मिक्स कर दूँगी इसमें। अब मैंने इसमें दही लेना है फ्रेंड्स। अब हमें इस दही को बहुत जल्दी से जल्दी जल्दी चलाना है ताकि हमारी दही फटे ना। अच्छे से हमें मिक्स करते जाना है, हमें लगातार अपने हाथों को चलाते रहना है, मिक्स करना है, प्रॉपरली मिक्स करना है इसे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब इस तरीके से हमें दही करना जिससे हमारी दही फटे ना। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे हो चुकी है मिर्ची की सब्ज़ी, बहुत ही सुंदर कलर आ गया है।